Hello friends, welcome back to my channel cook with Nazrana Nawab. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक स्पेशल रेसिपी, बिना फ्राई किए, बिना किसी दाल के, बिना कोई झंझट के आप भी बना सकते हैं Dahi vada. बहुत कम टाइम में बन जाएगा फ्रेंड्स और बहुत इजी रेसिपी है। अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। ये है फ्रेंड्स हमारा Ingredients: इमली की चटनी, Chaat masala और काला नमक, पिसी हुई चीनी, धनिया पत्ती की चटनी, दही। और ये है फ्रेंड्स हमारा मेन Ingredients Rashogulla, जिसे मैंने सिरप यानी रस से अच्छी तरह से गार के निकाल लिया। फिर से एक बार हम इसे पानी में डाल के अच्छी तरह से गार लेंगे और फिर दोबारा हम इसे ठंडे पानी में डाल के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने दोबारा ये प्रोसेस किया था, उसके बाद फिर हम इसे अच्छी तरह से पानी इसका अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लेंगे, इसे निचोड़ लेंगे, तब हम इसे इस तरह से प्लेट में रख देंगे। तो अब उसके ऊपर हम दही डालेंगे फ्रेंड्स। दही को हमें गाढ़ा रखना है, एकदम पतला नहीं करना है, ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। दही के बाद हम डाल देंगे धनिया की चटनी। धनिया पत्ती की चटनी में फ्रेंड्स आपको धनिया लेना है, हरी मिर्च और लहसुन डाल के ग्राइंड कर ले, उसके बाद नमक और नींबू गाड़ दे। उसके बाद इमली की चटनी, ये मीठी चटनी है फ्रेंड्स, अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप खट्टा डाल सकते हैं। इमली की चटनी डालने के बाद फ्रेंड्स आपका Dahi vada कुछ इस तरह से दिखेगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग डालेंगे काला नमक चुटकी भर, Chaat masala. Chaat masala का रेसिपी मैंने पहले ही डाल दिया है फ्रेंड्स, आप चाहो तो देख सकते हो। और पीसी हुई चीनी डाल देंगे फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं आपका Instant Dahi Vada Recipe तैयार हो चुका है और इसे हर लोग खा सकते हैं फ्रेंड्स। जो दाल उड़द दाल नहीं खाते हैं वो भी खा सकते हैं इस दही बड़े को। अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट रेसिपी मुझे क्या लाना चाहिए। Thank you and stay tuned for my next recipe. Till then bye guys.